हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम जो Ba programme के जो स्टूडेंट है फ़र्स्ट सेमेस्टर के, उनका जो ए ई सी जो एबिलिटी का जो आपका सब्जेक्ट है environmental science, जिसे हम evs भी कहते हैं, उनके यूनिट सेकंड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि यूनिट फर्स्ट की वीडियो मैंने आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करवा रखी है। उसका में मैंने आपको पर्यावरण क्या है, पर्यावरण का अर्थ क्या है, पर्यावरण की परिभाषाएँ, पर्यावरण आखिर में कितने प्रकार के होते हैं, स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल, इन सब के बारे में मैंने आपको उसमें पढ़ाया उस वीडियो में। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप जाकर पहले उसे देख लें। और साथ ही साथ अगर आपने syllabus आपको नहीं पता कि आपको syllabus में कितने चैप्टर्स आने वाले हैं, कितनी यूनिट्स आने वाली हैं, तो उसके लिए भी मैंने आपको syllabus की वीडियो प्रोवाइड करवा रखी है, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। अब इस वीडियो में हम जानते हैं कि परितंत्र, आखिर में परितंत्र की अवधारणाएं और परिभाषाएं। इसमें हम ओनली अवधारणा और परिभाषाओं के बारे में नहीं जानेंगे, इसमें हम परितंत्र के घटक कितने होते हैं, परितंत्र के प्रकार और परितंत्र की विशेषता, इन सब के बारे में जानेंगे। आखिर में परितंत्र होता क्या है, पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि परितंत्र आखिर है क्या। इसको पहले तो मैं आपको बता देती हूँ, इसको दो नामों से जानते हैं। एक तो हम परितंत्र भी कह सकते हैं और इसे हम पारिस्थितिक तंत्र भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? पारिस्थितिक तंत्र भी कहते हैं। तो अब आपको पता चल चुका कि इसके हम दो टर्म से यूज़ कर सकते हैं। पेपर में आपको दोनों टर्म्स कभी भी कभी लिख के पूछ सकते हैं, या तो वो आपको परितंत्र ना लिखकर पारिस्थितिक तंत्र बोल दे, और या तो पारिस्थितिक तंत्र ना बोलकर आपको परितंत्र बोल दे। तो आपको पता होना चाहिए, तभी आप लिख पाएंगे। तो आइए हम जानते हैं कि आखिर में परितंत्र है क्या। तो परितंत्र का मतलब होता है ना कि ऐसा तंत्र है ना जहाँ एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, जो समस्त जीवधारी होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेबल होते हैं, मतलब एक दूसरे के साथ अंतर्क्रिया कर रहे होते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ कि जब दो जीव आपस में क्या कर रहे होते हैं, मतलब आप आपस में एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेबल होते हैं। जैसे कि आपने देख रखा होगा कि हमारे जैसे जीव जंतु रहते हैं वो वहीं पे रहते हैं जहाँ पे पेड़ पौधे रहते हैं, और पेड़ पौधे भी वहीं पे उपज पाएंगे जहाँ पर कौन से रहते हैं, जीव जंतु रहते हैं। तो ये आपस में एक दूसरे के साथ अंतर्क्रिया कर रहे होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी एक जो सिंगल पर्सन होता है वो सर्वाइव नहीं कर सकता, उसको आपस में रहने के लिए मतलब वो डिपेंड। जैसे आपने शैवाल और कवक के बारे में सुन रखा होगा कि शैवाल और क्या करता है और जो कवक होता है वो क्या करता है, ये दोनों एक दूसरे के साथ अंतर्क्रिया कर रहे होते हैं। कैसे ये तो क्या कहते हैं ना, जो शैवाल होता है जैसे कि ना ये क्या करते हैं, एक एक को फूड दे देते हैं और ये इसको रहने के लिए जगह दे देता है। जो शैवाल है उसको फूड दे देता है कवक को, और कवक उसको क्या कर देता है, उसको रहने के लिए जगह दे देता है। तो ये आपस में क्या कर रहे होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंडेबल होते हैं। तो यही चीज़ होती है, यही इसी, इसी को हमने क्या कहा है, परितंत्र कहा है, पारिस्थितिक तंत्र कहा है। कि जो समस्त जीवधारी होते हैं वो एक दूसरे के साथ क्या कर रहे होते हैं, एक तरीके से डिपेंडेबल होते हैं, एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर अंतर्क्रिया करते हैं, जिसमें वह निवास करते हैं और उसे हमने क्या कहा है, परितंत्र कहा है। या तो जैसे कि आपको कोई मतलब एक, एक व्यक्ति और दूसरा व्यक्ति है, ये इसे रहने के लिए जगह दे देता है और ये इसे खाने के लिए खाना दे देता है, तो आपस में ये दोनों क्या करते हैं, इसी को हमने परितंत्र कहा है, इसी क्रिया को हमने। अब हम देखते हैं परितंत्र के घटक क्या होते हैं, जो इसके प्रमुख प्रकार हैं वो कौन कौन से हैं। मतलब तो इसमें हम देखेंगे कि ये दो प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं जैविक और एक होते हैं अजैविक। अब जैविक और अजैविक सुनकर ही आपको तो नेम से ही पता चला होगा, अगर आप इतना सेंस हो लगा सकते हैं। जैविक मतलब जीव जंतु, जिसमें क्या हो, एक तरीके से जीव जंतु निवास करते हो। जैसे कि अब देखिए जो जैविक घटक होते हैं वो कैसे होते हैं, वो सजीव होते हैं। इट मीन्स वो वो होते हैं मतलब सजीव जीव जंतु। इसके अंदर अब सजीव के अंदर क्या क्या आते हैं, या तो जीव जंतु आते हैं या पेड़ पौधे आते हैं, यही दो चीज़ें तो आती है ना। अब सजीव कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, या तो जीव जंतु या तो पेड़ पौधे। तो इसी घटक के अंतर्गत यही चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। जैसे कि स्थल, जल, वायुमंडल में निवास करने वाले सभी प्रकार के जीव जंतु या जीवाणु या कीटाणु आदि तथा सभी प्रजातियों के पेड़ पौधे, चाहे वो किसी भी प्रजाति का पेड़ पौधा है उसे भी तो हमने सजीवी का है, इसलिए जैव घटक के अंतर्गत ही आते हैं। और ये सभी जीवित अन्य अन्योन्य मिश्रित हैं, इसलिए इसे उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक की श्रेणी में बांटा गया है। अब मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि आपने देखा परितंत्र, ठीक है, परितंत्र को हमने दो भागों में बांटा, जैविक और अजैविक। किसमें बांटा, अजैविक और जैविक में बांटा। अभी जो जैविक है ना, ये भी तीन टाइप में है। अब वो कैसे है, एक उत, वो उत्पादक, एक उपभोक्ता और एक किसमें, अपघटक में। अभी क्या होते हैं इनके बारे में आपको बताती हूँ। अब उत्पादक, जैसे कि आप जानते हैं उत्पादक कौन होता है, जो प्रोड्यूस करता है किसी भी सामान को, क्या करता है, बनाता है, जो उसे मतलब बनाता है उसी को हमने कहते हैं प्रोड्यूसर, उसी तो कहते हैं ना उत्पादक। और उपभोक्ता जो कंज्यूम करता है उस सामान को खाता है। और जो अपघटक होते हैं ये मिश्रित, मतलब जो मृत जीवी होते हैं ना, उनके शरीर से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। अब मैं आपको डिटेल में थोड़ा इसको बता देती हूँ। अब उत्पादक क्या होते हैं, जैसे कि जैविक संगठनों संगठकों में उत्पादकों का विशेष महत्व है। उत्पादक अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। जो उत्पादक होते हैं कैसे होते हैं, वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब आप अपने माइंड से बताइए, स्वयं अपना भोजन कौन बनाता है, स्वयंपोषी कौन होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं। तो जो जैविक घटक के अंतर्गत जो उत्पादक है, इसके अंतर्गत कौन आएंगे, पेड़ पौधे आएंगे। कौन आएंगे इसके अंदर, पेड़ पौधे आते हैं। तो इसी को हमने क्या कहा है, स्वयंपोषी भी हम कहते हैं। क्या कहते हैं हमको, स्वयंपोषी। आपने बचपन में ये चीज़ें पढ़ रखी हैं, स्वयंपोषी, परपोषी, विषमपोषी, इन सब के बारे में आपने पढ़ रखा है। तो यही चीज़ें होती हैं। तो हम इसको क्या कहते हैं, स्वयंपोषी भी कहते हैं। और सभी प्रकार के पादप उत्पादकों के अंतर्गत आते हैं। जो सभी प्रकार के जो पादप होते हैं वो इस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, जो हमारा जो उत्पादक श्रेणी इसके अंतर्गत। दूसरा है आपका उपभोक्ता। अब उपभोक्ता कौन होते हैं, जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, वो दूसरे पे डिपेंडेबल होते हैं अपने भोजन को प्राप्त करने के लिए। जैसे इस श्रेणी के अंतर्गत आ जाते हैं हमारे जो मनुष्य होते हैं। मनुष्य कैसे होते हैं, वो दूसरे पे डिपेंड होते हैं। जो हम होते हैं, हम अपना खाना खुद, खुद, खुद थोड़ी ना बनाते हैं, हम तो पेड़ पौधे पे डिपेंड होते हैं, जीव जंतु पे डिपेंड होते हैं। कोई मांसाहारी होता है तो कोई शाकाहारी होता है, बट हम दूसरे पे डिपेंडेबल होते हैं। जहाँ क्योंकि हम जो खाने के लिए अगर हम कुछ सामान चाहिए तो हम पेड़ पौधे से प्राप्त करते हैं, और जो पेड़ पौधे होते हैं वो अपना भोजन खुद बनाते हैं, इसलिए वो स्वयंपोषी के अंतर्गत आते हैं, जिसे हमने क्या कहा है, उत्पादक श्रेणी में बांटा है। तो इसके अंतर्गत जैसे कि मैंने आपको बताया कि परितंत्र के वह जीव जो अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं उपभोक्ता कहलाते हैं। और उपभोक्ता सामान्यतः कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। अभी उपभोक्ता भी ना एक प्रकार का नहीं होता, ये चार प्रकार के होते हैं। अब वो कैसे होते हैं, एक तो होता है आपका जो प्रथम श्रेणी, इसके अंतर्गत आपके क्या आ जाते हैं, जो आपके शाकाहारी जीव जंतु होते हैं वो आते हैं। दूसरा होता है आपका मांसाहारी, मतलब जो पहले वाले पे डिपेंडेबल होते हैं एक तरीके से, ओके। इसमें भी छोटे मतलब जीव जंतु आते हैं जो क्या कहते हैं दूसरे पे डिपेंडेबल होते हैं। तीसरा होता है आपका, इसके अंतर्गत आते हैं आपका सर्वाहारी, जो इट मीन्स जो शाकाहारी पे भी डिपेंड है, जो पहले पे भी डिपेंड है और जो दूसरे पे भी डिपेंड है। इट मीन्स वो मा, मांस भी खाते हैं और वो घास भी खाते हैं, तो उसको हमने क्या कहा है, सर्वाहारी का है। तीसरे आपके अपघटक, जिसको हमने मृतजीवी भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम इसको, मृतजीवी भी कहते हैं और साथ में अपरद भोजी उपभोक्ता भी कहते हैं। तो अब इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं एक एक करके। तो इसमें जैसे कि आप देख रहे हैं जो अपघटक है, तो ये तो फर्स्ट मैंने आपको ये बता देती हूँ कि जो अपघटक होते हैं वो कैसे होते हैं। कुछ ऐसे जीव जो सड़े गले पौधे एवं पदार्थ से तथा मृत जीवी जंतुओं के ऊतकों का विघटन और अपचयन करके, मतलब उसको मतलब वो डिस्ट्रॉय करके और उसको फिर क्या करते हैं, अपना भोजन ग्रहण करते हैं। अब आपने देख रखा होगा कभी कभी जैसे कि कुछ मतलब जीव जंतु मर जाते हैं, जैसे आपने अब कुत्तों का एक्सीडेंट हो जाता है तो वो मर जाते हैं रोडों पर, आपने देख रखा होगा। तो उनको आखिर में जो शरीर होता है वो कौन डिस्ट्रॉय करता है, जो उसके अंदर जो आपने देखा छोटे छोटे उन पे मतलब कीड़े लग जाते हैं, तो कीड़े क्या करते हैं, उसका अपचयन करते हैं, उसका अपचयन करके अपना वो भोजन प्राप्त करते हैं। तो उसी को हमने कहा मृत जीवी। जो मृत जीवी के शरीर से अपना भोजन प्राप्त करता है वो क्या होते हैं, अपघटक कहलाते हैं। और प्रथम श्रेणी में मैंने आपको बता दिया, जैसे खरगोश हो गया, खरगोश क्या होते हैं, ये सब क्या करते हैं, ये घास क्या कहते हैं, घास वास खाते हैं, घास चूहा हो गया, ये सब क्या हो गया, मतलब ये सब अपने शाकाहारी पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मतलब पेड़ पौधे से ही अपना भोजन प्राप्त करते हैं। दूसरा हो जाता है आपके भेड़िए, छिपकली, मेंढक, ये सब क्या होते हैं, ये सब मांसाहारी होते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं, दूसरों का एक तरीके से कीट को मारकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, कीट को मारकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो ये चीज़ कैसे हो जाती है, ये उपभोक्ता कैसे हो जाते हैं, ये उपभोक्ता हमारे द्वितीय श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तीसरे हो जाते हैं आपके सर्वाहारी, जो कि कैसे होते हैं, वो ऑल ऑफ थिंग्स खाते हैं, मतलब वो तो मांस भी खा सकते हैं और वो घास भी खाते हैं, घास सब्जी पेड़ पौधे ये सब भी खाते हैं। तो उनको हमने क्या किया, सर्वाहारी कहा है, जिसे हम ओमनीवोरस भी कहते हैं इंग्लिश में, ओके। अब चौथा मैंने आपको बता ही दिया। तो ये कुछ उपभोक्ताओं को इस प्रकार से डिवाइडेबल किया गया था। तो अब आपको पता चल चुका है जो हमारे जैविक घटक थे, इसके अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि जैविक घटक को भी तीन भागों में डिवाइड कर रखा है, कौन कौन से, एक तो आपका उत्पादक हो गया, एक उपभोक्ता हो गया और एक क्या हो गया आपका जो अपघटक होते हैं। तो मैंने आपको इन चारों के बारे में डिस्क्राइब कर दिया अच्छे से। अब आपको पता चल चुका होगा कि ये चीज़ें क्या क्या है, ओके। अब हम देखते हैं जो इसका सेकंड जो था, अब हमने जो परितंत्र है उसको दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक जैविक और एक अजैविक। तो अब हम अजैविक के बारे में पता बताते हैं कि अजैविक क्या है। तो अजैविक मतलब निर्जीव, जैसे मैंने बोला ना आपको जैविक है तो आप उसको सजीव में ले लीजिए। अब सजीव में क्या होगा, सजीव में आपके पेड़ पौधे जीव जंतु सब कुछ इन्वॉल्व इन्वॉल्व होती है, विदाउट जो हमारी निर्जीव चीज़ें होती हैं उनको छोड़कर। और जो हमारी अजैविक हो गया, इसके अंतर्गत हमारी जो निर्जीव चीज़ें होती हैं वो इंक्लूड होती हैं सजीव चीज़ों को छोड़कर। जैसे मृदा, जल, वायुमंडल में विद्यमान अनेक रासायनिक पदार्थ अजैविक घटक कहलाते हैं, जैसे ऑक्सीजन हो गया आपका, हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कैल्शियम, फास्फोरस, ये सब क्या हमारे हैं, हमारी अजैविक घटक हैं। अब हम देखते हैं परितंत्र के प्रकार कि परितंत्र के कितने प्रकार है, इट मीन्स ये कैसे डिवाइडेबल है, जो हमारा जो परितंत्र है वो किस टाइप से डिवाइड है। तो जो अजैविक और जैविक की मैंने आपको मोस्ट मतलब जो मतलब इसके पार्ट थे वो मैंने आपको बता दिए, जो इसके घटक थे मैंने आपको वो बता दिए, जैविक और अजैविक। अब हम देखते हैं इसके क्या क्या वो हैं। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं फर्स्ट है आपका वन परितंत्र। अब वन परितंत्र क्या होता है? अब जो इसमें आप देखते हैं कि जहाँ पर वृक्ष प्रधान प्राकृतिक पौधों के समुदायों को वन कहा जाता है, जहाँ पर वृक्ष की प्रधानता होती है, जहाँ पर वृक्ष ज़्यादा होते हैं, जहाँ पर वृक्ष की अधिकता होती है, उसी को हमने क्या कहा है, वन परितंत्र कहा है। और इस तंत्र के मुख्य जो तत्व होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? तापमान होता है, मृदा होती है और आर्द्रता होती है। क्योंकि आप देखते हैं कि अगर पेड़ पौधों को, वनों को कुछ चाहिए होता है तो क्या चाहिए होती है? एक तो आपका टेम्परेचर सही होना चाहिए, क्या सही होना चाहिए? टेम्परेचर सही होना चाहिए, उसकी जो हमारी जो मृदा है वो अच्छी होनी चाहिए, जो आर्द्रता आसपास के जो वातावरण से जो आर्द्रता मिलती है वो अच्छी होनी चाहिए। तो उसके लिए मुख्य तत्व होते हैं। और इस परितंत्र में जैविक अजैविक घटक मिलकर क्या कर रहे होते हैं, कार्य कर रहे होते हैं। अभी इस घटक में क्या होते हैं, जो जैविक और जो अजैविक घटक होते हैं वो मिलकर कार्य कार्य कर रहे होते हैं। जैसे कि अब आप देखते हैं कि जो जीव जंतु होते हैं वो किस पर डिपेंड हो, डिपेंड होते हैं, वो होते हैं हमारे किस पे डिपेंड, पेड़ पौधों पे। और जो पेड़ पौधे होते हैं वो भी हमारे किस पे डिपेंड होते हैं, जीव जंतु पे। इट मीन्स जो पेड़ पौधों के लिए भी जीव जंतु का होना ज़रूरी है, क्योंकि मान लीजिए एक चीज़ हो रही है वहाँ पे, अगर आप देखेंगे ना जहाँ पर लोग नहीं रहते ना, जहाँ पर लोग नहीं रहते वहाँ पे पेड़ पौधे भी आप देखेंगे तो उनकी संख्याएँ भी क्या होती हैं, कम होती हैं। वहाँ पर भी पेड़ पौधों की संख्याएँ होती नहीं है, इट मीन्स उपज ही नहीं होती है वहाँ पर। क्यों? क्योंकि मान लीजिए आपने देख रखा होगा कि हाथी को हम क्या कहते हैं कि वो क्या करता है, एक तरीके से बहुत ज़्यादा वो होता है। आपने देख रखा होगा ना कि हाथी है ना पेड़ पौधों को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आपने स्टोरी सुनी होगी, जैसे कि आप सुनते हैं कि जो हाथी होते हैं वो बीज खाते हैं, ठीक है, बीज खाते हैं तो बीज खाते हैं ना तो वो उनके पेट में ना मतलब बीज नहीं फल खाते हैं, तो उनके जो फल खाते हैं ना तो वो बीज है ना उनके पेट में ना सीधा एज इट इज़ चला जाता है। और जब उनका एक्सर्शन होता है, जो उत्सर्जन होता है, तो उत्सर्जन के थ्रू जब उनका मतलब निकलता है उत्सर्जन के थ्रू, तब वो क्या करते हैं ना वो बीज में उनका एक तरीके से वो मतलब वो बिल्कुल साबुत निकल जाता है। तो उससे क्या होता है ना कि जब वो मृदा पे ज़मीन पर वो बीज आएगा तो उससे क्या होगा, फिर बीज उत-, उत्पन्न होंगे। तो ये क्या करता है, हाथी भी अपना योगदान देता है किस चीज़ में, एक तरीके से पेड़ पौधा जो हमारा परितंत्र है उसको बनाए रखने के लिए। तो इसलिए क्या है ना कि कोई भी सिंगल चीज़ एक तरीके से जो अजैविक घटक होते हैं वो जैविक घटक पे निर्भर होते हैं और जो अजैविक होते हैं वो उस पर निर्भर होते हैं, मतलब एक दूसरे के साथ मिलकर कार्य कर रहे होते हैं। अब आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा।
और फूल देने वाली प्रजातियाँ व फूल ना देने वाली प्रजातियाँ, स्तनपायी, सरीसृप, मछलियाँ, सूक्ष्म वन परितंत्र के अंतर्गत ही आते हैं। अभी सारे के सारे, चाहे वो फूल देने वाला कोई हो पेड़ पौधा या ना देने वाला हो, पर फिर परंतु वो फिर भी इसके अंतर्गत आता है। अब वन परितंत्र विभिन्न जीवों के आवास, विपरीत पर्यावरणीय दशाओं से सुरक्षा व मृदा व जल का संरक्षण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट आपका घास परितंत्र। अब ये घास परितंत्र में क्या होता है? इसके अंदर चारगाह ऐसे वृक्षहीन क्षेत्र हैं जहाँ विस्तृत घास प्रजातियां पाई जाती हैं, क्योंकि निम्न वर्षा क्षेत्र होने के कारण बड़े झाड़ व पेड़ नहीं उग सकते हैं। वहाँ पे आपने देखा होगा जहाँ पर अच्छी मात्रा में वृक्ष नहीं प्राप्त होते हैं तो उससे क्या होता है, वृक्ष नहीं हो गया तो जो हमारे पेड़ पौधे होंगे वो भी नहीं इंक्रीज़ कर पाएंगे, जब वो इंक्रीज़ नहीं करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, तो मतलब वो छोटे छोटे घास हो जाते हैं। बट इसका भी हमारे परितंत्र के अंदर बहुत ज़्यादा योगदान रहता है। जैसे कि आपने सुन रखा होगा चारगाह करवाने के लिए जो हमारे होते हैं, जो मवेशी मतलब वो लोग होते हैं, तो वो क्या करने के लिए आते हैं, अपनी गायों भेड़ों इन सबको क्या करने के लिए आते हैं, चराने के लिए लेके आते हैं। तो वो घास को ही तो वो खिलाते हैं ना, तो ये भी हमारे पर्यटन के अंदर बहुत ज़्यादा योगदान देता है। किंतु इतनी वर्षा घास के आवरण को पैदा करने के लिए पर्याप्त है, मतलब जो कम वर्षा होती है, जैसे कि मैंने लिख रखा है, क्योंकि निम्न वर्षा क्षेत्र वाल होने के कारण बड़े झाड़ व पेड़ तो नहीं उग सकते, किंतु इतनी वर्षा घास के आवरण के लिए क्या होती है, बेस्ट होती है। और इस प्रकार के परितंत्र में शाकाहारी अधिक पाए जाते हैं। जैसे कि आपके जो खरगोश हो गया, मैंने एग्जाम्पल आपको बताया था, ये कैसा है, ये आपका शाकाहारी है। या गाय हो गई, तो ये सब क्या होते हैं हमारे एक तरीके से शाकाहारी होते हैं जो घास फूस खाते हैं। और ये परितंत्र कृषि क्षेत्र में परिवर्तित कर दिए जाते हैं, और क्योंकि इनकी उर्वरता दर क्या होती है, ऊंच होती है। जहाँ पर घास की मात्रा होती है तो वहाँ पे क्या होती है, एक तरीके से जो मिट्टी की जो उर्वरता होती है वो ज़्यादा अच्छी खासी होती है। अब हम देखते हैं मरुस्थलीय परितंत्र। अब मरुस्थलीय परितंत्र में जैसे कि नाम से इनके पता चला होगा आपको, मैंने अभी तक बताया कि घास परितंत्र क्या होता है, वन परितंत्र, तो इसके अंदर इसी से कोरिलेट बातें हो रही हैं जो कि हमारे परितंत्र के अंदर इन्वॉल्वमेंट दिखाती है। अब मरुस्थलीय कैसे हो गई, तो इसमें हो गया कि पृथ्वी पर जहाँ पर 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है ना, उन क्षेत्रों में मरुस्थलीय वन परितंत्र का विकास होता है। अब इस परितंत्र में आपने देखा होगा कांटेदार, जो कांटेदार पौधे होते हैं वो वहीं पे पाए जाते हैं। जैसे राजस्थान हो गया, राजस्थान के एरिया में ना पानी की कमी होती है क्योंकि वहाँ पे वर्षा नहीं होती। आप जानते हैं अपने, अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ रखी होगी तो आपको इससे आइडिया है कि हमारे जो राजस्थान एरिया है वहाँ पे वर्षा का मतलब पहुँच नहीं पाती है, ठीक है। तो वो क्यों ना पहुँचने के कारण वहाँ पे वर्षा कम होती है। जब वर्षा कम होती है ना तो वहाँ पे ना बताऊँ किस टाइप के वन पाए जाते हैं, वहाँ पे कांटेदार वन पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि है ना जो पत्ते होते हैं ना, पत्ते वाले जो वन होते हैं एक तरीके से, जिन पे पेड़ पौधे में पत्तियां आती हैं, वो क्या करती है, वाष्पोत्सर्जन का वाष्पोत्सर्जन बहुत ज़्यादा कर रही होती हैं। बट जो कांटेदार जो पौधे होते हैं ना, वो वाष्पो वो वाष्प वा, सॉरी प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग हो जा रही है, वो नहीं कर पाते हैं इतना ज़्यादा। तो उससे क्या होता है ना, एक तरीके से वहाँ पे ये सर्वाइव कर जाते हैं, ये पौधे जो कांटेदार पौधे होते हैं वहाँ पे ज़िंदा रह जाते हैं। परंतु अगर वहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, पेड़ जो पेड़ पत्ते वाले होते हैं ना, वो इतने नहीं मिलते हैं, जहाँ जिन पेड़ पेड़ों पे पत्तियाँ होती हैं वो नहीं मिलते हैं, वहाँ पे कांटेदार ही पौधे पाए जाते हैं। और मरुस्थलीय क्षेत्र की जो प्रमुख फसलें होती हैं वो कैसी होती है, बाजरा हो गई, गेहूँ हो गई, जौ हो गई, मक्का हो गई आदि हो जाते हैं।
और मरुस्थलीय परितंत्र में उपभोक्ता के रूप में अनेक प्रकार के कीट कीट पूर्वानुकूली जीव सरीसृप मिलते हैं। इसमें सांप, कुतरने वाले जीव तथा ऊँट प्रमुख होते हैं। अब आपने ऊँट के बारे में भी सुना होगा कि जो ऊँट है वो बहुत ज़्यादा पानी क्या कर लेता है, स्टोर कर लेता है। क्या कर लेता है, अपना पानी पेट में क्या कर लेता है, स्टोर कर लेता है, तभी वो वहाँ पे वहाँ पे क्या कर पाता है, सर्वाइव कर पाता है। उसी प्रकार से वहाँ पे अगर कोई भी पेड़ पौधा भी सर्वाइव करेगा तो वो उसी टाइप का करेगा जो वहाँ के एक तरीके से एटमोसफेयर को झेल पाए। तो ये यहाँ पे क्या पाए जाते हैं, कांटेदार पौधे पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका जल परि जलीय परितंत्र। अब जलीय परितंत्र क्या होते हैं, नेम से आपको मैं बता रही हूँ कि पता चल जा रहा होगा। अब जलीय परितंत्र अनेक प्रकार के होते हैं, उसमें लघु स्तर पर झील, तालाब, नदियाँ आदि मृदुलीय जलीय जलीय परितंत्र तथा बृहद स्तर पर खाड़ी, सागर, महासागर परितंत्र देखे जाते हैं। जैसे नदियाँ हो गई, झीलें, तालाब, समुद्री जल, इसी परितंत्र का क्या होते हैं, भाग होते हैं। अब परितंत्र का मतलब तो मैंने आपको बता देना कि क्या होता है, आप कोरिलेट तो कर पा रहे हैं ना कि परितंत्र का मतलब आखिर में है क्या, जो आपस में एक दूसरे पे क्या करते हैं, डिपेंडेबल होते हैं। तो जल के ऊपर भी तरीके से हमारे जो जीव जंतु होते हैं वो डिपेंडेबल होते हैं। तो यही चीज़ें हैं कि जैसे इसके जो छोटे लघु स्तर पर देखा जाए तो हमारी जो तालाबें हो गई, झील हो गई, ये सब हमारे क्या है, परितंत्र का ही भाग हैं। और इस परितंत्र में पेड़ पौधे प्राणियों को की प्रजातियाँ जल में रहने में सक्षम होती हैं। अब देख रखा है आपने कि जो मेंढक होते हैं, मेंढक किसमें रहते हैं, झील में रहते हैं, तालाब में रहते हैं। वो अपने जो वो होते हैं, जो एग्स देते हैं, तो वो एग भी किसके अंदर देते हैं, अपने जल के अंदर दे, देते हैं, क्योंकि वो उनके लिए बेस्ट एनवायरनमेंट होता है रहने के लिए। तो एक तरीके से वो उस पर डिपेंडेबल है। जो मेंढक है वो किस पर डिपेंडेबल है, वो झील पर डिपेंड है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो परितंत्र है वो भी तो आखिर में यही चीज़ है ना। तो यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रही हूँ। मनुष्य का जीवन पूर्णतः जलीय परितंत्र पर क्या होता है, निर्भर रहता है। तो ये रियलिटी है, क्योंकि जल के बिना क्या नहीं है, जीवन नहीं है। अब आप जानते हैं कि जल के बिना क्या नहीं है, तो जीवन संभव ही नहीं है। आप बेशक खाना खाए ना बहुत दिन तक रह सकते हैं, बट पानी के बगैर आप दो तीन दिन तक रह सकते हैं, उससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो यही चीज़ है कि जो मनुष्य का जो जीवन है ना वो पूर्णतः हमारे जलीय परितंत्र पर ही डिपेंड रहता है। बाकी हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हमारे वन भी रहते हैं, ये सब भी वन रहते हैं, और जल, ये दो चीज़ें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है हमारी लाइफ के अंदर। अब हम देखते हैं परितंत्र के प्रकार, आखिर में इसके क्या क्या कार्य हैं एक तरीके से। परितंत्र आखिर करता क्या है, अब इसके बारे में आपने सुन रखा होगा पहले, अगर आपने एट्थ क्लास में या सेवन्थ क्लास की बुक में है परितंत्र का चैप्टर, उसमें अगर आप देखेंगे ना तो एक स्टोरी आपने सुन रखी होगी कि जैसे कि घास है, घास को कौन खाता है, खरगोश खाता है। खरगोश को कौन खाता है, भेड़िया खाता है, या कोई भी अदर जीव जंतु जो बड़ा होता है। फिर भेड़िए को कौन खाता है, शेर खाता है। तो इस टाइप से हमने पढ़ रखा होगा। तो यही चीज़ है ना कि इसी में यही चीज़ हम पढ़ेंगे कि ऊर्जा का, अब इसमें ना परितंत्र का मुख्य कार्य है खाद्य श्रृंखलाओं में ऊर्जा का पोषण प्रवाह करना, कि अब उसी टाइप से आपको एनर्जी भी मिलती है, जैसा आप खाना खाएंगे उसी टाइप से आपको क्या मिलती है, एनर्जी भी मिलती है। और उसी टाइप से एनर्जी क्या होती है, डिवाइडेबल होती है। जैसे कि जो जैविक घटकों के जीवित रहने के लिए क्या होती है, नितांत आवश्यक होती है। अगर मान लीजिए कि आप अगर खरगोश हैं, जैसे चूहा है, चूहा है और वो उसकी जो जनसंख्या वो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, और उसके लिए बिल्ली ना हो, अगर बिल्ली ना हो तो चूहा कोई खाएगा नहीं। तो मतलब एक दूसरे पे ये डिपेंडेबल होते हैं और ये बहुत ज़्यादा नेसेसरी होता है। अगर चूहों की अधिक संख्या हो जाती है तो इससे भी महामारी फैल जाती है। अगर चूहे ज़्यादा बढ़ जाएँ तो इससे महामारी, इसलिए हमारे क्या होना चाहिए, बिल्ली भी होनी चाहिए। अगर बिल्ली है तो उसके लिए, उसको खाने के लिए हमारे पास कोई अदर जो जानवर हो गए, जैसे भेड़ हो गए, वो होना चाहिए, जिससे कि वो एक हमारा जो परिसंचरण तंत्र है वो क्या होता है, चलता रहे। जो साइकिल है ये हमेशा चलता रहे। ऐसा ना हो कि अगर आपने मान लो चूहे हैं और आपने बिल्ली को पूरी तरह से समाप्त कर दिया, अगर बिल्ली समाप्त हो गई तो फिर चूहे कौन खाएगा? तो चूहों की जो संख्या होगी वो बढ़ती जाएगी, जो हमारे एक तरीके से जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र है उसके लिए ख़राब होगा। तो यही चीज़ है। अब हम इसको देखते हैं चार टाइप से, ऊर्जा प्रवाह, खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल और जैव भू रसायन चक्र। अब ऊर्जा प्रवाह, अब ऊर्जा का प्रवाह मतलब इसमें ये है ना कि ऊर्जा का प्रवाह एक स्तर से दूसरे स्तर को होता है, इसे पोषण स्तर भी कहते हैं। केवल जो उत्पादक होते हैं ना, उत्पादक जैसे पौधे हो गए, जीव ही सूर्य ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा क्या कर पाते हैं, अवशोषित कर पाते हैं। जो हमारे जो पौधे होते हैं, मैंने आपको बताया कि वो कैसे होते हैं, स्वयंपोषी होते हैं। कैसे होते हैं वो? स्वयंपोषी, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो वो क्या होते हैं, वही अपना सिर्फ एक भोजन क्या कर पाते हैं, एक तरीके से ग्रहण कर पाते हैं। तो यही चीज़ है ना कि ऊर्जा प्रवाह के अंतर्गत यदि पौधे सूर्य से ना सौ परसेंट कैलोरी प्राप्त करते हैं ना, तो उस पौधे तो उस पौधे की पत्ती खाने वाली जो बकरी होगी ना, वो केवल दस परसेंट ही इसका क्या कर पाती है, ऊर्जा कैलोरी प्राप्त करती है। और उसके बाद अगर बकरी को जो खाएगा शेर, तो वो उसका एक परसेंट मतलब कि प्राप्त करेगा। मतलब ऊर्जा का एक तरीके से डिवाइडेबल वो दिखा रहा है कि मान लीजिए पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधा कैसे उत्पादक है, बकरी कैसे उपभोक्ता है और शेर भी कैसे उपभोक्ता है, बट ये मांसाहारी है और ये कैसा ये सर्वा वो है, सर्वाहारी बोल रही हूँ, जो शेर है हमारा मांसाहारी है, ठीक है, और जो हमारा बकरी है वो कैसी है हमारी, वो है शाकाहारी है, और ये पेड़ पौधे तो स्वयंपोषी हैं ही। तो यही चीज़ कही गई है ना कि जो पेड़ पौधे हैं ना, पेड़ पौधे जो अपना भोजन बनाते हैं वो सौ परसेंट एनर्जी प्राप्त करते हैं। क्या इतनी? सौ परसेंट। अब जो बकरी होगी ना वो उसका दस परसेंट एनर्जी प्राप्त करेगी, ऐसी जो शेर होगा वो उसका एक परसेंट एनर्जी प्राप्त करता है। मतलब ऊर्जा का इस टाइप से हमारा क्या होता है, प्रवाह चलता रहता है हमारे पारिस्थितिक तंत्र के अंतर अंदर। तो अब हमने ये देखे, अब देखते हैं हम खाद्य श्रृंखला। अब ये खाद्य श्रृंखला क्या है? खाद्य श्रृंखला मतलब कि ये है ना कि पारितंत्र में सभी जीव जीवित रहने के लिए एक दूसरे पे क्या होता है, आश्रित रहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया भी। मान लो अगर आप सोचेंगे ना कि चूहा है उसको कोई ना खाए, वो ख़त्म ना हो, तो ऐसा नहीं है ना कि सबके सब जीवों को कुछ ना कुछ एक तरीके से वो डिपेंड होते हैं दूसरे के ऊपर अपना भोजन प्राप्त करने के लिए। वह इसी अन्यो अन्योन्य मिश्रित द्वारा भोजन पोषण प्राप्त करते हैं। प्रत्येक जीव अन्य जीव पर का भोजन बन जाता है और इस प्रकार एक खाद्य श्रृंखला निरंतर चलती रहती है।
अब आपको पता चल चुका कि कोई भी जीव है वो दूसरे जीव पर डिपेंड होता है, दूसरा जीव तीसरे जीव पे, तीसरा जीव चौथा जीव पे, मतलब ये जो श्रृंखला है ना खाद की, ये श्रृंखला चलती रहती है। ये इसे खाएगा, ये इसे खाएगा और ये इसे खाएगा, मतलब ये इसी प्रकार से जो हमारी क्रिया है ये चलती रहती है। अब आपने देखा, अब आप तो सोचते होंगे कि मनुष्य है, मनुष्य को तो एक तरीके से पेड़ पौधे से मनुष्य अपना भोजन प्राप्त करता है, मांसाहारी भी होता है मनुष्य, और पर मनुष्य को कौन खाता है? पर आपने देखा होगा डेड बॉडी जब मतलब इंसान मर जाता है तो उस पर भी क्या हो जाते हैं, कीड़े लग जाते हैं, जो कीट फतंगे होते हैं ये सब लग जाते हैं, तो ये भी अपना भोजन उससे प्राप्त कर लेते हैं। मतलब कोई ना कोई जीव एक दूसरे पे डिपेंड होता ही होता है और सभी जीव एक दूसरे पे क्या होता है, आश्रित होते हैं खाने के लिए। तो उसी को हमने क्या कहा है, खाद्य श्रृंखला कहा है। इसे मैंने आपको एक तरीके से इसमें बना भी रखी है एक चीज़, जैसे कि इसमें मैंने एग्जाम्पल दे रखा है आपको, पौधे को खरगोश खाता है, खरगोश को कौन खाता है, हिरन खाता है, और हिरन को कौन खाता है, शेर खाता है। तो इसी प्रकार से जो हमारी श्रृंखला है वो चलती रहती है। अब शेर को भी कोई ना कोई खाता है, शेर का भी एक तरीके से हमारे एक तरीके से शिकार होता है। अब शेर, शेर, अगर मान लो शेर का शिकार होता है और शेर मर जाता है तो उसके ऊपर भी तो कीट भक्षी लग जाते हैं ना, जो कैसे होते हैं, मृतजीवी होते हैं, मृतजीवी लोग वो हो जाते हैं, कीट पतंगी लग जाते हैं। तो उसको इस टाइप से हमारा क्या होता है, हमारी जो खाद्य श्रृंखला हमेशा जारी रहती है, कभी ख़त्म नहीं होती। और अगर ये ख़त्म हो जाएगी तो हमारे एक तरीके से हमारी धरती के लिए ख़राब ही होता है, क्योंकि किसी भी चीज़ के अति जो होते हैं ना, ज़्यादा अधिक मात्रा हो जाती है तो वो कोई भी मतलब अच्छी चीज़ नहीं होती है, वो भी एक तरीके से निश्चित टाइम टाइम तक ही होनी चाहिए। अब हमारी है खाद्य जाल। अब खाद्य जाल में क्या है, अब इसका मतलब होता है ना कि खाद्य श्रृंखला का परस्पर जुड़ना खाद्य जाल कहलाता है। अब ये जो जाल ये बनता जा रहा है कि ये मान लो घास को कौन खाता है, ये खरगोश खाता है, खरगोश को हिरन, हिरन को शेर, और शेर मतलब इस टाइप से ये खाद्य श्रृंखला चलती रहती है। तो इसी को हमने क्या कहा है, खाद्य जाल कहा है। और खाद्य जाल को सम्मिश्री खाद्य श्रृंखला भी कहा जाता है। प्रजातियों को इस प्रकार जुड़े रहना अर्थात जीवों की खाद्य श्रृंखला है। ऐसा तब होता है ना जब एक ही उत्पादक को अनेक शाकभक्षी खाते हैं और इसी प्रकार एक शाकभक्षी को अनेक परभक्षी खाते हैं। और यदि जैसे कि मान लीजिए एक घास है, घास को तो बहुत से लोग खाते होंगे, खरगोश भी खाता होगा, गाय भी खाती है और बकरी भी खा सकती है, ठीक है, या फिर इसको चूहे भी खाते हैं। मतलब इस टाइप से हम कह सकते हैं, एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ ओनली कि ये इस टाइप से क्या है कि जो शाकभक्षी है एक तरीके से वो अनेक परभक्षी खा सकते हैं। यदि कभी एक खाद्य स्रोत उपलब्ध ना हो तो जीव किसी अन्य खाद्य स्रोत से क्या करता है, ऊर्जा प्राप्त कर सकता है। लेकिन सरल खाद्य श्रृंखलाओं में जब जीव को केवल एक प्रकार का आहार स्रोत हो उपलब्ध हो तो तब ऐसा नहीं हो पाता है। मान लीजिए कि अभी तो घास को खाने के लिए बहुत से लोग हैं, या चूहे को खाने के लिए भी मतलब हमारे क्या होते हैं, हिरन होता है, बकरी होती है, हम इस टाइप से हम कह सकते हैं। बट अगर ये उपलब्ध ना हो तो वो एक ही पे आश्रित हो जाते हैं। और ये खाद्य श्रृंखलाओं का एक क्या है, नेटवर्क होता है। यह जीव विभिन्न खाद्य श्रृंखलाओं का भाग हो सकता है। कभी-कभी मानव क्रियाओं द्वारा इन पारस्परिक पारस्परिक संबंधों में समस्या उत्पन्न हो जाती है, जिसने विभिन्न प्रजातियाँ क्या होती है, संकटग्रस्त हो जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि विनाशकारी भी होता है, अगर मान लीजिए कि अगर अच्छे से वो ना हो, इतना मतलब हमारा जो साइकिल है वो ना चले सही से, कि घास है, घास को चूहे वो ना खा रहे हैं, खरगोश ना खा रहे हैं और खरगोश को हिरन ना खा रहा हो, तो ये जो हमारी शाक श्रृंखला है ना ये टूट जाएगी और ये इतना हमारे जो वातावरण है या हमारा जो वायुमंडल है इसके लिए भी नुकसानदायक होता है। और ये अब ये मैंने खाद जाल का आपको ये शायद से मैंने दोबारा ये जैसे मैंने इसमें लिख रखा है आपको कि हाँ, खाद्य श्रृंखलाएं परितंत्र में होने वाले खाद्य अथवा ऊर्जा प्रवाह का केवल एक ही पहलू प्रस्तुत करती हैं। उससे यह अर्थ निकलता है कि जीव में एक सरल सीधा सरल शेष से पृथक संबंध होता है जो परितंत्र में शायद कभी नहीं होता। परितंत्र के भीतर है ना पारस्परिक संबंधित अनेक खाद्य श्रृंखला, ये बहुत ईजी टॉपिक है इसलिए मैं आपको इसको रीड कर दे रही हूँ। इस प्रकार खास जाल किसी परितंत्र में एक दूसरे से संयोजित खाद्य श्रृंखलाओं का नेटवर्क होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक चीज़ को खाने के लिए बहुत से क्या होते हैं, हमारे शाक भक्षी होते हैं, और इन्हीं शाक भक्षियों को खाने के लिए हमारे बहुत सारे क्या होते हैं, मांस भक्षी भी होते हैं। जैसे कि पौधे को खाने के लिए हमारे पास क्या है, खरगोश है, बकरी है और टिड्डा है। और इसी टिड्डे को, ये खरगोश को खाने के लिए हमारे पास क्या है, बिल्ली है, ये सॉरी बिल्ली लिखा है, बिल्ली है, हिरन है। तो ये सब क्या है, ये हमारे क्या होते हैं एक तरीके से एक दूसरे पे इसका बहुत ज़्यादा जाल होता है। ऐसा नहीं है कि एक चीज़ को खाने के लिए सिर्फ एक ही लोग होता है, उसको बहुत सी चीज़ें खाती हैं। तो इसी टाइप से अब हमारा नेक्स्ट आपका जो है, इसमें हमने तीन चार ले रखे थे, जैसे कि मैंने आपको बताया था परितंत्र के, मैंने ऊर्जा प्रभाव बता दिया कि ऊर्जा का कैसे प्रभाव पड़ता है। हिरन है वो मतलब जैसे कि पेड़ पौधे वो सौ परसेंट एनर्जी प्राप्त करते हैं, और जब उसी को खरगोश खाता है तो वो दस परसेंट एनर्जी प्राप्त करता है, और खरगोश को जब हिरन खाता है तो वन परसेंट एनर्जी प्राप्त करता है। फिर ऐसे हमारी जो खाद्य श्रृंखला है, मतलब खाद्य श्रृंखला चलती रहती है, एक दूसरे के ऊपर वो डिपेंडेबल होते हैं खाद्य को लेकर, मतलब खाने को लेकर। और खाद्य जो श्रृंखला है वही चीज़ हमारी खाद्य जाल बन जाती है, क्योंकि हमारा जो एक तरीके से ये जो क्रिया है हमारी एक जाल की तरह है। आपने देखा, मैंने आपको बताया जैसे कि, कि जो हमारा जैसे कि ये चीज़ थी, मैंने आपको ये बताई ना अभी कि पौधा है, इसको खरगोश भी खाता है, बकरी भी खाती है और टिड्डा खाता है। अब खरगोश को भी बिल्ली खा, सॉरी ये बिल्ली लिखा हुआ है, मैं आपको बार बता दे रही हूँ, आप देख लेना, कुछ कुछ जो वर्ड मिस्टेक हो जाती है उसको आप करेक्ट कर लिया करें। तो ये बिल्ली हो गई या हिरन हो गई, ये सब खा लेते हैं, तो यही चीज़ है। <coughs> सॉरी, अब हम देखते हैं कि आखिर में जो आपका ये जो जैव भू रसायन चक्र है ये आखिर है क्या। अब ये जैव भू रसायन चक्र भी आपका जैव जो भू रसायन चक्र है ना, जिसे हम भू रसायन चक्र भी कहते हैं, या आपका जैव भू रसायन चक्र पूछ ले या भू रसायन चक्र पूछ ले, दोनों एक ही बात है। इसमें प्राकृतिक या जैविक कारण से पृथ्वी के तत्व का एक सकल चक्र कहलाता है, उसे ही जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। अब जैव में तो आपकी जो सजीव चीज़ें होंगी उन्हीं का चक्र क्या होता है आपका एक तरीके से वो आपका जैव भूरसायन चक्र कहलाता है। जैसे है ना, जैव भूरसायन चक्र के अंतर्गत आपका जलीय चक्र आता है, ऑक्सीजन चक्र, कार्बन चक्र, कार्बन चक्र और नाइट्रोजन चक्र। इसको हम एक एक करके देखते हैं कि जलीय चक्र आखिर है क्या। तो जलीय चक्र है, इसके अंदर आपने अगर पढ़ रखा होगा कि जो जल होता है, जैसे तालाब है, तो तालाब से जो सूर्य होता है वो सूर्य के कारण जो जल की जो बूंदें होती हैं वो वाष्पोत्सर्जित हो जाती है, मतलब जो उड़ जाती है, भाप बन के उड़ जाती हैं। फिर वो भाप बन के उड़ती हैं, वो बादलों में कन्वर्ट होता है। फिर बादलों से क्या होता है, फिर वो जब संघनन हो जाती है, मतलब भारी हो जाती है, फिर वो वर्षा के रूप में वापस से तालाब में आ जाती है। तो ये क्या है, ये जलीय चक्र ही तो है। इट मीन्स जल के बिना जीवन असंभव है, जैसे कि मैंने आपको बता भी रखा है। और जल जीवों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और इसके अंतर्गत सूर्य प्रकाश से समुद्री जल, वनस्पतियों में निहित जल या वाष्प बनता है और ऊपर जाकर क्या हो जाता है, एक तरह से बादल बन जाता है और बादल से वर्षा होती है और वर्षा जल का कुछ भाग पुनः वाष्प में बदल जाता है और वह कुछ भाग भूमिगत हो जाता है और शेष समुद्र में पहुंचकर चक्र पूरा करता है। यह क्रिया क्या होती है, लगातार चलती रहती है। जैसे मैंने आपको बताया कि जब बारिश होगी तो बारिश होगी तो ये थोड़ा ना कि सिर्फ ओनली वो वहीं के लिए बारिश होगी, इट मीन्स समुद्र में ही सारा पानी जाके गिरेगा। कुछ जल तो ज़मीन पे भी गिरता है तो वो भूमिगत हो जाता है, कुछ जल तो बाकी कुछ जल होता है वो हमारे समुद्र में चला जाता है, तो वो इट मीन्स वापस से जल का एक तरीके से पूरा साइकिल कंप्लीट हो जाता है। आइए अब हम देख, हमने तो देख लिया कि ये जो जलीय चक्र है आखिर होता क्या है। अब हम देखते हैं कि ऑक्सीजन चक्र क्या है। अब ऑक्सीजन चक्र क्या है, पहले तो आप हम ये देख लें कि जो ऑक्सीजन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या होती है, जीवनदायी गैस होती है ये। अब हम मैं इसको बता दूँ कि ऑक्सीजन चक्र का मतलब क्या है इसके अंतर्गत। तो इसमें ये होता है ना कि जैसे हमारे वायुमंडल है, आयु अब वायुमंडल से निकल कर जो हमारी ऑक्सीजन होती है वो दो डिवाइडेबल हो जाती है एक तरीके से। हमारे जो पौधे और क्या कहते हैं हम जो जीव जंतु होते हैं, जो मनुष्य होते हैं, वो ग्रहण करते हैं। तो अब आप देख लीजिए जब वायुमंडल से जब ऑक्सीजन है वो निकल कर जब एक मतलब मनुष्य ग्रहण करता है तो मनुष्य ग्रहण करने के बाद क्या होता है, उसके अंदर बहुत सारी क्रियाएं होती हैं, उसके थ्रू वो क्या करता है एक तरीके से C O two plus H two O release करता है। अब C O two carbon dioxide और एच टू ओ क्या करता है वो रिलीज़ करता है। अब जो सी ओ टू होता है, अब वो पौधे होते हैं ना, पेड़ पौधे मतलब, तो वो जो सी ओ टू होता है ना उसको यूज़ करते हैं अपने लिए प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएं के लिए। जो सी ओ टू होती है क्या होती है, बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। जो हमारी जो सी ओ टू होती है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए क्या होती है, यूज़फुल होती है। और जब वो पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो उसके अंतर्गत वो दो चीज़ें बनाते हैं। एक तो वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को निर्माण कर देते हैं और ऊपर से एक ग्लूकोज में उसकी जो होती है वो चीज़ टूटती है। तो उससे क्या होता है ना कि जो ऑक्सीजन होती है वो कैसे हो जाती है, फिर जाके वायुमंडल में मिल जाती है, फिर वायुमंडल से मनुष्य ग्रहण करता है ऑक्सीजन को, फिर वायुमंडल से मनुष्य ग्रहण करता है, फिर उसके बाद वो सी ओ टू रिलीज करता है, फिर सी ओ टू रिलीज करता है, फिर वो पौधे लेते हैं, फिर पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा क्या करते हैं, ऑक्सीजन निर्माण करते हैं और फिर वो वापस से क्या हो जाती है वायुमंडल में। मतलब ये इसी टाइप से ये साइकिल चलता रहता है। अब आपको इन शॉर्ट समझ में आ चुका होगा कि आखिर में ऑक्सीजन चक्र क्या है। अब मैं आपको इसमें बता देती हूँ कि ऑक्सीजन को जीवनदायी गैस कहते हैं और हरे पौधों में जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो जलीय अणुओं का विमोचन होता है और ऑक्सीजन मुक्त होती है। और वायुमंडल में इसकी मात्रा कितनी परसेंट है? ट्वेंटी वन परसेंट है। और ऑक्सीजन जो आणविक रूप में जल और ऑक्सीजन के रूप में पाई जाती है, इसके अंतर्गत कैल्शियम कार्बोनेट, आयरन ऑक्साइड आदि विभिन्न रूप में पाए जाते हैं। अब आपको पता है कि ऑक्सीजन हर जगह इन्वॉल्व है, चाहे वो आपके रक्त में हो या या जल में हो या किसी भी चीज़ में, हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन हर जगह इन्वॉल्व रहती है, मतलब विद्यमान रहती है। और पौधों द्वारा उत्पन्न हो, उत्पन्न होती है तथा वायुमंडल में लौटा दी जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब वो दोबारा से क्या होती है, पौधों द्वारा क्या करती है, जो प्रकाश संश्लेषण के थ्रू वो ओ टू का निर्माण करती है, तो वो ओ टू जाके फिर वायुमंडल में मिल जाता है। फिर वायुमंडल से मनुष्य क्या करते हैं, ग्रहण करता है ओ टू को, फिर वो सी ओ टू बनाते हैं, सी ओ टू को फिर वो पौधे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा यूज़ करता है और फिर वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, क्रिया के थ्रू वो क्या हो जाता है, वापस से ऑक्सीजन बन जाता है। तो यही चीज़ें इस चक्र को हमने ये जो चक्र होता है ना, कम से कम इसमें ये लिख रखा है, इसका एक चक्र लगभग दो हज़ार वर्ष में पूरा होता है तो एवं पुनः चक्र इस प्रकार प्रारंभ हो जाता है। मतलब ये इस टाइप से है। अब आप समझ चुके होंगे कि किस टाइप से हमारा क्या है, जो ऑक्सीजन चक्र चलता रहता है। अब नेक्स्ट है आपका कार्बन चक्र। अब ये कार्बन चक्र पारिस्थितिक तंत्र प्रकाश संश्लेषण, श्वसन, अपघटन और दहन के माध्यम से कार्बन का चक्र चक्रण करते हैं। वायुमंडल, महासागर और जीवित जीवों के बीच कार्बन की गति को कार्बन चक्र के रूप में क्या करते हैं, जानते हैं। कार्बन चक्र में शामिल जो प्रक्रिया होती है वो कैसी होती है, प्रकाश संश्लेषण, श्वसन हो गई। अब श्वसन के थ्रू भी मैंने आपको बताया कि कार्बन चक्र कैसे कार्बन डाइऑक्साइड जिसे हमने कहा है वो चीज़ें वो होती है, रिलीज होती है। प्रकाश संश्लेषण के थ्रू वो प्रकाश संश्लेषण के टाइम पे वो क्या करी जाती है, उसके लिए यूज़ की जाती है प्रकाश संश्लेषण के लिए। और विसरण, अपघटन, तो ये सब क्या है, हमारा कार्बन चक्र ही है इस टाइप से, ठीक है। ये ये सब प्रक्रियाएं इसके अंदर शामिल होती है हमारी कार्बन चक्र के अंतर्गत। अब हम देखते हैं नाइट्रोजन चक्र। फर्स्टली तो आपको पता होना चाहिए कि नाइट्रोजन हमारे जो वायुमंडल है उसमें कितने परसेंट विद्यमान है, तो ये हमारी होती है सेवेंटी एट परसेंट। कितने परसेंट? सेवेंटी एट परसेंट। और जो ऑक्सीजन होती है वो कितनी होती है हमारी ट्वेंटी वन परसेंट। और बाकी जो अदर गैसेज हो गई वो हमारी वन परसेंट होती है। और अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड एक सेपरेटली ले तो वो कुछ zero point zero zero one कुछ होती है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड। ओके, तो आप समझ चुके होंगे। अब जो नाइट्रोजन है ना, जैसे कि मैंने आपको बताया नाइट्रोजन चक्र में जो वायुमंडल में नाइट्रोजन चक्र सेवेंटी एट परसेंट विद्यमान होती है। वायुमंडल ही नाइट्रोजन का क्या होता है, मुख्य स्रोत होता है। जो वायुमंडल है वही हमारा जो मुख्य स्रोत होता है। और लेकिन जीव वायुमंडल से इस नाइट्रोजन को सीधे ग्रहण नहीं कर सकता। जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ कि जो हमारा शरीर है ना, वो नाइट्रोजन को सीधे सीधे एक्सेप्ट नहीं करता, मतलब वो नाइट्रोजन को सीधे उपयोग नहीं कर सकता है, वो उसको किसी और चीज़ में कन्वर्ट करके तब वो करता है, कंज्यूम करता है। जैसे कि ऑक्सीजन है, अब ऑक्सीजन को तो वो सीधे वो करता है, मतलब यूज़ करता है, बट जो नाइट्रोजन होते हैं वो उसका यूज़ सीधे नहीं करता है। वो नाइट्रोजन को पहले नाइट्रेट में चेंज करेगा और फिर उसका यूज़ करता है, और फिर ये वापस हमारे जो उसमें वायुमंडल में मिलती है। अब वो कैसे मिलती है अब इसके बारे में हम जानते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने लाइन भी लिख रखी है कि लेकिन जो जीव होते हैं ना वायुमंडल से इस नाइट्रोजन को सीधे ग्रहण नहीं कर सकते हैं या असमर्थ होते हैं। यहाँ पर कह लीजिए कि वो इतने सक्षम नहीं होते कि वो नाइट्रोजन को कंज्यूम कर पाए, मतलब वो, वो कर पाएँ, ग्रहण कर पाएँ। केवल कुछ जीवाणु जल व भूमि में रहने वाले जो नीले हरे शैवाल होते हैं ना, वही जो कर, क्या करते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले कुछ जीव ही नाइट्रोजन का क्या करते हैं, सीधे उपयोग करते हैं। अब आपने सुन रखा होगा कि जो नाइट्रोजन होता है वो किसमें ज़्यादा ज़्यादा सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन कहाँ पे होता है, जो दलहनी पौधे होते हैं ना उनमें सबसे ज़्यादा क्या होता है, एक तरीके से नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है, वो भी उनकी जड़ों में। किसकी जड़ों में? दलहनी पौधों की जो जड़ें होती है उसमें नाइट्रोजन की जो मात्रा है वो अत्यधिक पाई जाती है। ये क्वेश्चन आपका एक तरीके से आप देख लेना, तो ये आपके गवर्नमेंट जॉब में भी अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है कितनी बार, पहले के टाइम पे बहुत ज़्यादा पूछा जाता था क्योंकि पहले बेसिक बेसिक कंसेप्ट आते थे तो ये चीज़ें पूछी जाती थी ज़्यादातर। तो ये चीज़ है। तो ये इसमें है ना कि जो पौधे हैं ना वो नाइट्रेट आयरन को अमीनो समूह में बदलते हैं। अब जो पौधे ही ना स्थिरीकरण करते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का आपने नाम सुन रखा होगा, तो वो नाइट्रोजन को क्या करते हैं ना, वो अमीनो उसमें बदल देते हैं। और जब वो अमीनो में बदलते हैं ना, तब जो अमीनो का जो रूप होता है, मतलब नाइट्रोजन का जो रूप होता है नाइट्रेट, उसको फिर हम बहुत जो जीव जंतु होते हैं वो ग्रहण करते हैं। पौधों से नाइट्रोजन शाकाहारी प्राणियों में और उससे मांसाहारी प्राणियों के शरीर में पहुंचती है। जैसे कि पौधों में नाइट्रोजन होता है और वो किससे पहुंचती है, शाकाहारी प्राणियों से और मांसाहारी प्राणियों के शरीर में पहुंचती है। जल एवं भूमि में उपस्थित नाइट्रो नाइट्रेट भी नाइट्रोजन के मुक्त स्रोत हैं। पौधे नाइट्रेट का अवशोषण करके उन्हें अमीनो अम्ल तथा प्रोटीन में बदल देते हैं। जो अमीनो है वो प्रोटीन का एक तरीके से बहुत छोटा पार्ट होता है, तो उसी को हमने कहा है कि अमीनो अम्ल तथा प्रोटीन में बदल देती है, जिन्हें प्राणी ग्रहण करते हैं। और मृत पेड़ पौधे व जंतुओं के शरीर में स्थित नाइट्रोजनी कार्बनिक पदार्थ तथा उत्सर्जी पदार्थ पर जीवाणु क्रिया करके उन्हें पूर्ण नाइट्रोजन में बदल देते हैं। आप समझ चुके होंगे कि किस टाइप से जो ये साइकिल है वो किस टाइप से चलता रहता है। इट मीन्स ये क्या होता है, हम सीधे वो नहीं कर सकते, डाइजेस्ट नहीं कर सकते नाइट्रोजन को। तो जो नाइट्रोजन को ना, जो हमारी दलहनी जो पौधे होते हैं वो क्या करते हैं, उसको नाइट नाइट्रेट अमीनो अम्ल इसमें बदलते हैं, अमीनो अम्ल और प्रोटीन में बदलते हैं नाइट नाइट्रोजन को। और फिर उसे क्या करते हैं, जो मनुष्य होते हैं वो प्राणी जो होते हैं उसे ग्रहण कर लेते हैं। अब जब प्राणी जब ग्रहण कर लेते हैं तो उनके जब जैसे उनकी एक तरीके से जब उनका मृत पेड़ पौधे एवं जो जंतुओं के शरीर के स्थित जो नाइट्रोजन कार्बनिक पदार्थ होता है ना, वो उत्सर्जित पदार्थों पर जीवाणु क्रिया करके उन्हें पुनः नाइट्रेट में बदल देता है। उसमें क्रिया होती है और फिर वो वापस से किसमें चेंज हो जाते हैं, नाइट्रेट में बदल जाते हैं। जिन्हें जो पौधे होते हैं वो वापस से नाइट्रेट के रूप में, नाइट्रोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं। तो यही चीज़ मतलब ये साइकिल इसी टाइप से चलता रहता है, ये जो साइकिल है ये इसी टाइप से चलता रहेगा। मान लो नाइट्रोजन से वो प्रोटीन मतलब अमीनो अम्ल में चेंज हुए नाइट्रोजन दलहनी पौधों में, और फिर वो वापस से क्या होगा ना कि जब मनुष्य उसे ग्रहण करता है फिर मनुष्य से वो वापस से क्या होता है, कुछ अंतरक्रियाएं होकर मृतजीवी शरीरों से, और फिर वो क्या करते हैं वापस से वो नाइट्रोजन में चेंज हो जाता है और नाइट्रेट में बदलकर फिर वो वापस से क्या करते हैं पौधे ग्रहण कर लेते हैं। तो ये आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। मैंने आपको वैसे बहुत समझाने की इसको कोशिश करी क्योंकि थोड़ा ये टिपिकल टॉपिक था, बट मेरी आशा है कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।